Hello everyone, welcome to EnggETCEECE point. इस वीडियो में साउंड के बारे में हम लोग पढ़ेंगे और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड पढ़ेंगे। ये कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स का लेक्चर नंबर वन है। तो देखिए साउंड क्या होता है। A sound is an energy that is transmitted in the form of sound waves. Sound क्या होता है? एक एनर्जी है, ठीक है। साउंड क्या है? एक एनर्जी है जो ट्रांसमिट होता है किसके फॉर्म में? साउंड वेव्स के फॉर्म में ट्रांसमिट होता है। When the object vibrate the air surrounding it vibrates and sound waves are carried. जब जो है कोई ऑब्जेक्ट जो है, कोई वस्तु जो है जब वाइब्रेट करता है तब क्या होता है, उसके सराउंडिंग, उसके आसपास जो एयर होता है वो भी वाइब्रेट करना शुरू करता है और साउंड वेव जो है वो कैरिड करता है। If there is no medium, जब कोई भी नहीं मीडियम है, ठीक है, कोई भी मीडियम नहीं है, जैसे कि साउंड वेव जो ट्रेवल करता है उसके लिए मीडियम क्या होता है? एयर होता है। अगर सपोज कीजिए मीडियम जो में है एयर नहीं है, if there is no medium, कोई भी मीडियम नहीं है, then vibrations in an object will not travel through it. तब जो है जो वाइब्रेशन होगा ऑब्जेक्ट में वो ट्रेवल नहीं करेगा एक जगह से दूसरे जगह। मीन्स साउंड को क्या चाहिए? मीडियम चाहिए ट्रेवल करने के लिए, ठीक है। ये कंपलसरी है जो मीडियम चाहिए साउंड के लिए ट्रेवल करने के लिए। Sound requires a medium to travel. देखिए यहाँ पे लिख दिया गया है साउंड को क्या चाहिए? मीडियम चाहिए ट्रेवल करने के लिए। साउंड एक एनर्जी है जो ट्रांसमिट किया जाता है, ठीक है, साउंड वेव्स के फॉर्म में। नेक्स्ट है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड। साउंड की क्या विशेषता है, ठीक है, इसके बारे में आपको पढ़ना है। तो इसमें क्या है? पिच, ठीक है, पिच एक कैरेक्टरिस्टिक्स है साउंड का, लाउडनेस है साउंड का कैरेक्टरिस्टिक्स, और क्वालिटी है। ये तीन कैरेक्टरिस्टिक्स है साउंड का, पिच, लाउडनेस और क्वालिटी। हम लोग सभी को बारी बारी से पढ़ेंगे। पहला है पिच। तो पिच क्या होता है? देखिए, pitch is a characteristics of sound by which a correct note can be distinguished from a grave और ए फ्लैट नोट। क्या कर रहा है साउंड जो है, पिच क्या है? साउंड का कैरेक्टरिस्टिक्स है by which a correct note. Correct note का मतलब क्या हो गया? नोट का मतलब होता है म्यूजिकल साउंड को दिखाता है। नोट मीन्स हो गया म्यूजिकल साउंड या श्रिलनेस को दिखाता है, श्रिलनेस को, ठीक है। और ग्रेव हो गया, ये आपका एक तरह से समझ लीजिए रफ साउंड है, ठीक है। हम लोग कंपेयर करते हैं ग्रेव को नोट से, मीन्स कितना श्रिलनेस है। तो कह रहा है pitch is the, pitch is a characteristics of sound by which a correct note can be distinguished from a grave. Means एक जो आपको ग्रेव साउंड है उससे हम लोग क्या करते हैं, म्यूजिकल साउंड जो होता है उससे कंपेयर करते हैं। मीन्स एक रेफरेंस है ग्रेव, वहाँ से हम लोग क्या करते हैं, जो म्यूजिकल वॉइस है उसको हम लोग कंपेयर करते हैं, ठीक है। तो नोट क्या है, नोट एक सिंबल है जो क्या करता है, म्यूजिकल साउंड को डिनोट करता है। नोट क्या करता है, म्यूजिकल साउंड को डिनोट करता है, ठीक है, जो पिच के क्लास को दिखाता है। Pitch depends upon the frequencies of the sound wave. Pitch किस पे डिपेंड करता है, frequency of sound wave, sound wave के फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है। Higher the frequency higher the pitch, means frequency ज़्यादा होगा तो पिच भी ज़्यादा होगा, ठीक है, और फ्रीक्वेंसी कम होगा तो पिच भी कम होगा। तो फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगा तो पिच ज़्यादा होगा, तो फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगा तो पिच ज़्यादा होगा, पिच ज़्यादा होगा तो मीन्स साउंड का क्वालिटी क्या होगा, अच्छा होगा। तो जो श्रिल साउंड होता है, देखिए साउंड दो तरह का होता है, एक आपका हो गया श्रिल, सुरीली आवाज़ जिसको बोलते हैं, और एक हो गया ग्रेव। तो देखिए श्रिल में क्या होगा, श्रिल में हाई फ्रीक्वेंसी होगा, वेवलेंथ क्या होगा, लो होगा, हाई फ्रीक्वेंसी होगा, हाई फ्रीक्वेंसी होगा, लो वेवलेंथ होगा, ठीक है। ग्रेव में क्या होगा, लो फ्रीक्वेंसी होगा और हाई वेवलेंथ होगा, जस्ट अपोजिट। श्रिलनेस साउंड जो है, जैसे ओमेन का जो वॉइस होता है वो श्रिल होता है, मधुर होता है, उसका पिच जो है ज़्यादा होता है, ओमेन का जो है पिच ज़्यादा होता है। और ग्रेव में क्या आ गया, मैन का वॉइस, तो मैन का वॉइस जो देखिएगा वो ज़्यादा श्रिल नहीं होता। अगर हम लोग एक ओमेन और एक मैन को कंपेयर करें तो ओमेन का वॉइस जो है ज़्यादा श्रिल होता है, मीन्स उसका फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होता है, मीन्स पिच ज़्यादा होता है। Higher the frequency higher the pitch. तो ओमेन का वॉइस होता है वो श्रिल होता है। बर्ड का जो वॉइस होता है, पंछी का, वो क्या होता है, पक्षी का जो वॉइस होता है वो भी श्रिल होता है। कैट का, बिल्ली का जो होता है वो भी क्या होता है, श्रिल होता है। अगर हम लोग ग्रेव में देख ले, ग्रेव वॉइस की बात करें तो ग्रेव में किसका आ जाएगा, जैसे कि मैन हो गया, फ्रॉग हो गया, मैन हो गया, फ्रॉग हो गया, ठीक है, डॉग हो गया, ये सब का क्या होता है, ग्रेव होता है। तो हम लोग श्रिल और ग्रेव में डिफरेंस देखें। A note has a higher pitch when the frequency is high and a note of low frequency has low pitch. देखिए क्लियर कर दिया गया। नोट मीन्स हो गया श्रिल वॉइस, मीन्स मधुर वॉइस की बात कर रहे हैं, म्यूजिकल साउंड की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो हायर पिच होगा when the frequency is high, जब फ्रीक्वेंसी हाई होगा तो पिच क्या होगा, हाई होगा, ठीक है। और हायर पिच होगा तो वो सिग्नल क्या होगा, मधुर होगा, ठीक है। इसीलिए औरत का जो वॉइस होता है वो ज़्यादा जो है मधुर होता है, क्योंकि उसका क्या होता है, पिच का क्वालिटी, पिच जो होता है हाई होता है। कहने का मतलब फ्रीक्वेंसी जो है हाई होता है। और and a note of low frequency है लो पिच, जैसे कि लो फ्रीक्वेंसी रहेगा तो उसका पिच लो होगा और नोट का जो क्वालिटी होगा वो लो हो जाएगा। तो higher the frequency higher the pitch, lower the frequency lower the, uh, pitch and note. तो हम लोग पिच को देखें। नेक्स्ट है साउंडनेस। पिच क्या है? एक साउंड का कैरेक्टरिस्टिक्स है, ठीक है, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, एक जो नॉर्मल वॉइस है उससे हम लोग मधुर वॉइस को कंपैरिजन करते हैं, ठीक है। जैसे कोई गायक है या गायिका है तो उसके वॉइस को हम लोग कंपैरिजन करते हैं जो हाउ फार बेटर, कितना वो अच्छा वॉइस है, ठीक है। नेक्स्ट है लाउडनेस। लाउडनेस क्या कर रहा है? The loudness is the sensation of how strong a sound wave is at a place. Means loudness दिखाता है जो कितना सेंसेशन है, ठीक है, कितना स्ट्रॉन्ग आपका साउंड वेव है। मीन्स जितना ज़्यादा लाउड साउंड होगा उतना ज़्यादा दूर क्या होगा, वो ट्रेवल करेगा। Loudness increases with amplitude. Means amplitude अगर ज़्यादा होगा, एम्पलीट्यूड ज़्यादा होगा, सपोज कीजिए दो सिग्नल है तो इसका जो है लाउडनेस ज़्यादा होगा कंपेयर टू दिस, मीन्स इसका एम्पलीट्यूड ज़्यादा है, इसका एम्पलीट्यूड कम है। तो, अ, लाउडनेस जो है किस पे डिपेंड करता है, एम्पलीट्यूड पे। ज़्यादा एम्पलीट्यूड होगा तो वो सिग्नल क्या होगा, वो साउंड क्या होगा, ज़्यादा लाउड होगा। कम एम्पलीट्यूड होगा तो वो कम लाउड होगा। लाउडनेस को हम लोग कैसे मेजर करते हैं? Loudness is measured in decibel. हम लोग डीबी में मेजर करते हैं, डीबी में। लाउडनेस को किसमें मेजर करते हैं? डीबी में, डेसिबल में। इट इज गिवन एज, और लाउडनेस इज इक्वल टू क्या होता है, लॉग आई। आई क्या है? आई है इंटेंसिटी, ठीक है, इंटेंसिटी ऑफ साउंड है। तो L is equal to log I होता है, ध्यान रखिए आई है इंटेंसिटी ऑफ साउंड। नेक्स्ट जो कैरेक्टरिस्टिक्स है साउंड का वो है क्वालिटी, ठीक है, क्वालिटी और टिम्बर। क्वालिटी या इसी को हम लोग टिम्बर भी बोलते हैं, टिम्बरी, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या देखें, क्वालिटी और timbre describe those characteristics of sound which allow the ear to distinguish sounds which have the same pitch and loudness. देखिए ये जो है क्वालिटी, ये अगर सपोज कीजिए सेम पिच है, कोई दो सी-, अ, दो इंस्ट्रूमेंट है जिसका सेम पिच है और सेम लाउडनेस है, फिर जो है उसका डिफ्रेंशिएट करता है। दो इंसान है जिसका सपोज कीजिए सेम पिच है और सेम लाउडनेस है, फिर भी उसके जो है डिफ्रेंशिएट करता है, मीन्स क्वालिटी को बताता है, ठीक है। क्वालिटी और timbre describe how correct, describe those characteristics of sound. Sound का वो कैरेक्टरिस्टिक्स को दिखाता है which allow the ear to distinguish sound, जो क्या करता है ईयर को, आ, कान को जो है वो डिस्टिंग्विश करवाता है, अलग-अलग करवाता है साउंड का जिसका सेम पिच और लाउडनेस रहे, ठीक है। तो सपोज कीजिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, अ, सपोज कीजिए जो दो है, एक आपका, अ, सिस्टम वन है, सिस्टम टू है। सपोज कीजिए, मान लेते हैं हम लोग देखते हैं क्वालिटी इसका, सपोज कीजिए फ्रीक्वेंसी जो है फाइव, फाइव किलो हर्ट्ज है, इसका भी फ्रीक्वेंसी फाइव किलो हर्ट्ज है, ठीक है। लाउडनेस भी दोनों का सेम है, लाउडनेस भी दोनों का सेम है, पिच भी दोनों का सेम है। चलिए पिच भी दोनों का सेम है। अब ये डिस्टिंग्विश करना है तो सपोज कीजिए ये जो इंस्ट्रूमेंट है वो आपका क्या है, ये ढोलक है, ये यहाँ पे जो है इंस्ट्रूमेंट वो ढोलक है और यहाँ पे पियानो है। तो अब देखिए सेम सेम, अ, पिच होते हुए भी, सेम लाउडनेस होते हुए भी, सब चीज़ होते हुए भी ये जो ढोलक का जो है उसका अलग क्वालिटी को दिखाएगा। आपके जो कान में जो आवाज़ जाएगा दोनों का वो अलग-अलग जाएगा, पियानो का जो है साउंड वो अलग होगा। तो वे ये जो है क्वालिटी जो है ये डिफ्रेंशिएट करता है, वो ईयर को जो है दिखाता है, जो दोनों का जो है सेंसेशन जो है अलग-अलग है। तो इस वीडियो में हम लोग क्या देखें, इस वीडियो में हम लोग देखें साउंड क्या होता है, ठीक है, और characteristics of sound, characteristics of sound. Thank you for watching this video, thank you so much.